हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आपको नव वर्ष की ढेरों शुभकामनाएँ। हम लेकर आए हैं fundamental theorem on integral calculus, क्योंकि हमने कल पूछा था कि आपसे हम बीएससी की कौन सी बुक स्टार्ट कर सकते हैं, तो मेरे पास कमेंट बॉक्स में आया था कि Real Analysis स्टार्ट करिए। वैसे मैं बता दूँ, Real Analysis बुक की मैंने एक प्लेलिस्ट बना रखी है जिसमें मोस्टली सारे चैप्टर पढ़े हैं, बट उसमें एक fundamental theorem on integral calculas नहीं पढ़ी थी। तो आज मैं उसकी वीडियो बना रही हूँ, fundamental theorem on integral calculas। अगर कोई भी आप बीएससी की बुक को पूरा कंप्लीट कराना चाहते हैं तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स पे ज़रूर लिखिएगा। और बहुत ही जल्द मैं टीजीटी पीजीटी की तैयारी भी करानी शुरू करूँगी, तो हम उसी के साथ भी मिलेंगे। तो स्टार्ट करते हैं fundamental theorem on integral calculas। इसमें एक फर्स्ट थ्योरम होती है और एक सेकंड थ्योरम होती है। आज हम first fundamental theorem on integral calculas करेंगे, जिसमें दो थ्योरम आती हैं, यानी कि कंटिन्यूस और डिफरेंशिएबिलिटी के लिए। दो थ्योरम को मिलाकर ही हमारी first fundamental theorem on integral calculas बनती है। तो आइए स्टार्ट करते हैं fundamental theorem on integral calculas। तो देखिए, अगर हम बात करें तो हम इसमें लिखते हैं लेट एफ बी कंटिन्यूस। हम क्या लिखेंगे? Let f be continuous. Okay, किस पर लिखेंगे कंटिन्यूस? क्योंकि हम जानते हैं एक हमारा क्लोज इंटरवल होता है ए कॉमा बी पर, close interval a comma b पर। तो अगर हमें एफ एक्स लिखें तो देखिए कहाँ से लिखेंगे, हमारी जो लिमिट होगी वो ए से लेकर एक्स तक एफ टी डी टी, जहाँ पर for every x belongs to हमारा एक close interval a comma b में होगा। ओके, अब हमें क्या दिखाना है, अगर हमारा ये गिवन है कि एफ एक्स की जो वैल्यू है integration of a to x f t d t for every x belongs to a comma b, then हमें क्या निकालना है, ये एफ डैश एक्स की जो वैल्यू होगी, ये देखिए कैपिटल है, f x for every x belongs to a comma b के बराबर। यानी कि एक बार हम कंटिन्यूस दिखाएँगे, एक बार हम डिफरेंशिएबिलिटी दिखाएँगे कि जो हमारा, अगर हम इसका डिफरेंशिएशन करते हैं तो हमारा एफ एक्स के बराबर आता है। अब देखिए प्रूफ कैसे होगा, प्रूफ में हम कर देते हैं, यह है हमारा प्रूफ। हम क्या करते हैं, एक्स लेते हैं जिसे हम किसके बीच में लेंगे, ए और बी के, यानी क्लोज एक्स की वैल्यू वेरी करेगी ए कॉमा बी के बीच में। हम एक और इंटरवल लेते हैं एक्स प्लस एच, यहाँ पे याद रखिएगा एच की वैल्यू जीरो के इक्वल नहीं होनी चाहिए, यानी कि हमने इंटरवल को बढ़ाया एक्स प्लस एच, ये भी हमारा क्या होना चाहिए, ये बिलोंग करना चाहिए ए और बी के बीच में। अब हम जानते हैं कि जो हमारा इंटरवल होता है f x plus h minus f x, ये कैपिटल में लिखेगा f x is equal to, अब हम इसकी लिमिट बांटेंगे क्योंकि जैसे देखिए एफ एक्स गिवन था एफ टी के बीच में, हम एफ एक्स प्लस एच किसके बीच में रखेंगे, ए से लेकर हमारी लिमिट होगी एक्स प्लस एच तक एफ टी। ये तो हमने काम किया किसके लिए, एफ एक्स प्लस एच के लिए। अब हम करेंगे किसके लिए, एफ एक्स के लिए काम, यानी कि ये वाला काम, माइनस ए से लेकर एक्स तक की limit F T D T. Okay, हमने ये काम कर लिया। अब हम अगर इसकी लिमिट अपर से लोअर में चेंज कर दें तो ऑब्वियसली आप जानते हो कि प्लस आता है। हम लिमिट की प्रॉपर्टी लगा रहे हैं, A x plus H F T D T minus, यहाँ पर हमने कर लिया प्लस, लिमिट कर दी एक्स से लेकर ए तक F T D T. Okay, यानी कि क्या आ गया आपका, यहाँ आ गया आपका एक्स से लेकर, हम अभी इसको लिमिट को इस तरीके से लिखते हैं क्योंकि ए से ए आ गया, एक्स से लेकर एक्स प्लस एच तक और एफ टी को एक साथ करके लिख देते हैं। एक्स से लेकर क्या बना, x plus H F T D T. Okay, F T D T. अब हम क्या कह रहे हैं, क्योंकि हमारा एफ कंटिन्यूस है तो कहीं ना कहीं एक पॉइंट सी इस इंटरवल के बीच में होगा, तो हम कह रहे हैं सिंस हमारा एफ इज कंटिन्यूस देन किस पर, ए कॉमा बी पर, देन देयर एग्जिस्ट, जैसे हम रोल्स थ्योरम में लेते थे, there exist a number c in the किसके इंटरवल में, अब हम इंटरवल में ले रहे हैं इन दोनों के इंटरवल में, एक्स से लेकर एक्स प्लस एच में। तो हम लिखेंगे सच दैट, सच दैट, तब हम दिखाएंगे हमारा एक्स से लेकर जो एक्स प्लस एच तक की लिमिट है एफ टी डी टी, उस इंटरवल में लिखेंगे F F H F C, क्योंकि हमने एक वैल्यू उठाई है सी। ये किस थ्योरम से आता है, ये इस थ्योरम से आता है कि अगर हम, अ, देखें, एक हमारी थ्योरम है ए से लेकर B F x D x equal to, हम इसकी लोअर अपर लिमिट से लेकर लोअर लिमिट यानी कि B minus A F C कर दें, इसके हिसाब से हम चले हैं, यानी कि x plus H minus x, x x cancel, H बचा एफ सी। इस हिसाब से हमने, यानी कि इस थ्योरम के हिसाब से हमने इसे ये लिखा है। यानी कि हम अब क्या लिखेंगे, अगर हमारी एच टेंड्स टू ज़ीरो है, हमने अगर एच की वैल्यू ज़ीरो ली तो यानी कि हमारी सी की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक्स के बराबर आ जाएगी। आप लिमिट करके देख लेना। तो हम क्या लिखेंगे, एफ एक्स प्लस एच, क्योंकि हमें तो ये वाली लेकर चलनी थी चीज़, F x plus H minus F x, F x plus H minus F x is equal to H F C. ये तो लेकर आए थे हमने, केवल इसकी जगह ये पुट किया और यहाँ पर ये लिख दिया। अब हम इसमें लिमिट लगा लें, limit h tends to zero capital F x plus H minus F x upon ये वाला एच हम यहाँ ले आए और हमने यहाँ भी लिमिट लगा दी, h tends to zero F C.
अगर हम यहाँ c x tends to zero लेते हैं, limit c to x f c, इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी? देखिए सी की जगह क्या लगाएँगे तो यहाँ एफ एक्स आ जाएगा, जबकि हमारा क्या है, जबकि हम जैसे जानते हैं एफ एक्स हमारा क्या है, कंटिन्यूस है। तो हम क्या लिख सकते हैं, तो हमारा, क्योंकि हम जानते हैं कौन सा फॉर्मूला होता है, एफ डैश एक्स का होता है, f dash x is equal to f x, क्योंकि फर्स्ट Fundamental Theorem होती है तो हम इसकी जगह क्या लिख देते हैं, एफ डैश एक्स, और ये हमारा एफ डैश सी की जगह क्या आ गया, एफ डैश एक्स। यही हमें लाना था, यही हमारी चीज़ थी जिसे हमें लानी थी। ये और एक और थ्योरम होती है डिफरेंशिएबिलिटी, इन दोनों को मिला के हमारी क्या बनती है, फंडामेंटल फर्स्ट थ्योरम। अब हम डिफरेंशिएबिलिटी का भी पार्ट कर लेते हैं। देखिए डिफरेंशिएबिलिटी पार्ट में हमें केवल क्या करना है, हमें जो एफ डैश सी था उसकी जगह f dash x zero is equal to f x zero लाना है। हम केवल वहाँ क्या कर रहे थे, f dash x is equal to f x ला रहे थे, हम यहाँ पे डिफरेंशिएबिलिटी में f dash x zero is equal to f x zero लाना है। फिर से वही काम करना है, क्योंकि हमारा एफ क्या है, इस कंटिन्यूस है, कंटिन्यूस, तो हम यहाँ पर एफ एक्स ज़ीरो, केवल हमें एक्स की जगह एक्स ज़ीरो रखना है, माइनस एफ एक्स ज़ीरो, ये हमेशा लेस देन एप्सिलॉन के होना चाहिए, यानी कि पॉजिटिव इंटीजर होना चाहिए। फिर से वही काम करना है जैसा अभी तक हमने सेम किया था काम, एफ एक्स ज़ीरो कैपिटल में मान लेते हैं, capital F x zero plus H minus F x zero is equal to, limit हमने क्या मानी थी, ए से लेकर x zero plus H F T D T minus, फिर से क्या मानेंगे, ए से लेकर x zero F T D T. Okay, फिर वही प्लस करेंगे, यानी कि आपका कितना हो गया, a x zero plus H F T D T plus x zero से a F T D T. फिर से वही कि इसको सिंपल तरीके से लिख देते हैं। देखिए अब मैं ना इसको डायरेक्ट लिख रही हूँ, यानी कि एक्स ज़ीरो से लेकर, क्योंकि हम जो हमने अभी कंटिन्यूटी में काम किया था सेम वही काम हम यहाँ पर करेंगे, केवल एक्स की जगह एक्स ज़ीरो आ जाएगा। F x zero x zero plus H minus x zero equal to H F x zero. ठीक है, यानी कि हमारा क्या हो गया, फिर से Fundamental Theorem वाला प्रूफ लगाएँगे, f x zero plus H minus F x zero upon H minus F x zero. बता देती हूँ कैसा आएगा।
देखिए, जैसे कि हमारी यहाँ पे एक लाइन है, हमने क्या लिख दिया? ए से लेकर x zero plus h f t d t. तो देखिए एक्स ज़ीरो तो यहाँ पर हमारा क्या है? कांस्टेंट है तो हमने यहाँ बाहर ले लिया। जब हम इसमें लिमिट पुट करेंगे, यानी कि ये आया टी टी पर हमने लिमिट पुट की तो x zero plus h minus x zero okay तो यहाँ पर हमारा क्या हुआ? एच एफ़ एक्स ज़ीरो अब हम क्या कर रहे हैं, यानी कि ये जो इंटरवल कौन सा है, काट के हमारे ये कितना आ गया एच आया तो एच एफ़ एक्स ज़ीरो आ गया। F x zero plus h minus f x upon h ये हम ले रहे हैं इक्वल टू अब इससे सॉल्व करेंगे, यानी कितना हो गया वन अपॉन एच इसकी जगह क्या रखेंगे, ये वाली चीज़ रखेंगे, ये जो आई थी ए से लेकर सॉरी यहाँ एक्स ज़ीरो होगा एक्स ज़ीरो से लेकर एक्स ज़ीरो से लेकर x zero plus h f t d t minus अब ये एफ एक्स ज़ीरो की जगह क्या लिख सकते हैं? One upon h x zero से लेकर x zero plus h f x zero d t okay अब हमें क्या करना है? One upon h x zero से लेकर एक्स ज़ीरो प्लस एच क्योंकि लिमिट सेम है तो हम इसको कॉमन ले सकते हैं, यानी कि एफ़ टी ये कॉमन लिया minus f x zero d t ये तो हमारी हो गई इक्वेशन टू और वन हम इसे किसे मान लेते हैं? वन हमारी हो जाएगी इस वाली इक्वेशन को मान लेते हैं। ओके अब इक्वेशन वन और इक्वेशन टू को अगर हम सेम रखेंगे और अपना थ्योरम ए से लेकर बी एफ़ टी वाली यूज़ करेंगे, जो अभी हमने लिखी थी तो b minus a f x वाली, जो अभी थ्योरम हमने बताई थी तो हम क्या लिख सकते हैं? F x zero plus h minus f x zero upon h minus f x zero is less than, क्योंकि अभी हमने एप्सिलॉन को माना था, लेस देन होना चाहिए तो ये भी चीज़ लेस देन होगी, किससे? One upon one upon h into, हमने क्या करा, एच और एस से ये डिवाइड और मल्टीप्लाई कर दिया एप्सिलॉन, ये कट जाएँगे दोनों, केवल एप्सिलॉन आ जाएगा, यानी कि इक्वल टू एप्सिलॉन। और हम ये जानते हैं ये जो फॉर्मूला होता है वो किसका होता है, एफ डैश एक्स ज़ीरो का, और ये कितना हो गया, माइनस एफ एक्स ज़ीरो, ठीक है, इक्वल टू एप्सिलॉन, यानी कि हम कह सकते हैं f dash x zero minus f x zero equal to कर लेते हैं। यही हमें प्रूव करना था, यानी कि फर्स्ट और सेकंड को मिलाकर हमारी fundamental theorem of integral calculus बनती है। I hope आपको ये समझ में आई होगी। आप जो भी टॉपिक पढ़ना चाहते हैं तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। अगली वीडियो के साथ मिलते हैं। Thank you so much.